सुना था दोस्तों से उनकी माँ उन पर कैसे चिलाती है उनकी ऐसी बाते सुनकर मुझको तेरी याज सताती है वो कहते हैं उनकी मम्मी उनको रोज रोलाती है फिर खुद नैने लालच देकर उनको खूब मनाती है बच्चा मा से कहता है कि मैं जरा भी ना रोऊंगा तु कितना भी मारे ताना मा देख में कितना बड़ा हुआ हूँ देर हुई अब आना मा अगली पंक्तिया हैं नए नए मा उनकी रोज नए नए मा उनकी रोज उनको पकवान खिलाती है पूरे घर का भर के पेट अन्त में बचा हुआ वो खाती है जा मैं बाद में खालूँगा तू पहले ही खाना मा भूग जोर से लगी है तेरी देर हुई अब आना मा अगली अंदिम चार पंक्तियां की माना सब कुछ पास मेरे है माना सब कुछ पास मेरे है पापा दादी साथ मेरे है माना सब कुछ पास मेरे है पापा दादी साथ मेरे है लेकिन जो सब से कहता लेकिन जो तुछ से कहता वो मुश्किल सब से कहपाना मा लेकिन जो तुझ से कहता वो मुश्किल सबसे कहपाना मा आखे मेरी तेरे दरस को तरस रही है आना मा आखे मेरी तेरे दरस को तरस रही है भरी मैफिल है भरी मैफिल है हजारों लोग है भरी मैफिल है हजारों लोग है देख रहा तू ही बस ये कौन सा रोग है अरश किया है देखूं तो खौब है तू देखूं तो खौब है तू लिखूं तो किताब है तू देखूं तो खौब है तू लिखूं तो किताब है तू और मेरी जिंदकी के अंधेरों का प्यारा साफ ताभ है तू और मिलने जाने की सक्ता में लिखा है कि रोज बाते समेटते हैं कि कह देंगे उससे मिलकर फिर खुद सिमट जाते हैं जब मिलते हैं उससे और कोस्ता रहा नसीब अपना कोस्ता रहा नसीब अपना जब तक वो मिला नहीं मिला तो वो मुझे अब खुदा से कोई गिला नहीं और जिन्दगी पतंग मेरी जिन्दगी पतंग मेरी और तुम पतंग की डोर हो मेरे अनंत प्रेम का तुम ही अंतिम छोर हो ना कुछ पाने का सोचा मैंने ना कुछ पाने का सोचा मैंने, ना खोने का जिक्र किया, ना हसने की हसरत की, ना रोने की फिक्र किया, बस इश्क किया, मैंने उससे बस इश्क किया. पैंट शट और उनके पसंद की मिठाई लेके घर जाना है, जल्द कुछ बना दे ऐ जिंदगी, मुझे पिता को गले लगाना है.